नमस्कार, मैं हूं अवधेश और आप देख रहे हैं बाउंडर इंडिया टीवी। इस समय हम हैं रोहित गुप्ता के ऑफिस में। मैं आपको बता दूं कि रोहित गुप्ता चित्रपट साहित्य कला व संस्कृति विभाग के एनसीपी के मीरा भाईंदर के जिला अध्यक्ष हैं। और ये मीरा भाईंदर में अगर आप देखेंगे जो भी मूवी की शूटिंग होती है ये यहाँ पे उनको परमिशन दिलवाते हैं मनपा द्वारा, सरकार द्वारा। तो कहीं ना कहीं मीरा भाईंदर तेज़ी से उभरता हुआ शहर है, <clears throat> Maharashtra में नहीं बल्कि पूरे भारत देश में मीरा भाईंदर का भी नाम है। लेकिन मीरा भाईंदर में जब पहले शूटिंग होती थी तो हिंदी मूवी के पच्चीस हज़ार देने पड़ते थे, मराठी मूवी के पाँच हज़ार। लेकिन अब मनपा आयुक्त ने इसके प्राइस बढ़ाकर पच्चीस से पैंतीस हज़ार प्लस जीएसटी, यानी कि लगभग फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ हिंदी मूवी के और मराठी के पाँच से पंद्रह हज़ार। तो आप सोचिए उनके ऊपर क्या असर पड़ेगा जो लो बजट की जो डायरेक्टर और प्रोड्यूसर हैं। अगर ऐसे ही चीज़ें रही तो क्या मीरा भाईंदर शहर में शूटिंग अब हो पाएगा? जो आज लोग, जो नेता, जो यहाँ के लोग इसे पर्यटक स्थल के रूप में देखना चाहते हैं, मीरा भाईंदर से कई सारी चीज़ें हैं लेकिन अभी तक सामने नहीं आई थी। अब जब आ रही है तो मनपा द्वारा ये टैक्स क्यों बढ़ाया जा रहा है? अब तो उन्होंने आम नागरिक के ऊपर भी टैक्स लगा दिया दस परसेंट। कई सारे मुद्दे हैं जो हमें रोहित बात बताएंगे, क्या-क्या मुद्दे हैं शहर में जो कि फिल्म इंडस्ट्री के जो लोग जुड़े हैं वो कितना असरदार होगा।
सर अब ये टैक्स बोला जाए या वसूली बोली जाए वो तो मैं भी नहीं बता सकता हूँ।
जी।
जैसे कि मैंने आपको एक ही चीज़ बता सकता हूँ कि मुंबई महानगर पालिका जो है वहाँ पे अगर आप रोड पे शूटिंग करते हो तो आपको मिनिमम सत्रह हज़ार रुपये लगता है।
जी।
विरार वसई महानगर पालिका में आप जाओगे तो पाँच से दस हज़ार रुपये आपको परमिशन का दिया जाता है।
जी। और मराठी को?
और थाना थाना महानगर पालिका में जाओगे तो आपको मिनिमम पाँच से दस हज़ार रुपये का एक लीगल उनका प्रोसेस है, वो आपको पे करना है।
तो मीरा भाईंदर में ज़्यादा क्यों?
और तो मैं यही बताना चाह रहा हूँ कि मीरा भाईंदर में ज़्यादा क्यों? मीरा भाईंदर में पच्चीस हज़ार से पैंतीस हज़ार प्लस जीएसटी हिंदी के लिए और मराठी के लिए पाँच हज़ार पाँच हज़ार को लेके पंद्रह हज़ार प्लस जीएसटी। तो ये तो मेरे को लगता है ये सब क्या हो रहा है मीरा भाईंदर में पता नहीं। आज हमारे आयुक्त साहब जो हैं उन्होंने क्या हिसाब से चीज़ें ये सब की है। आज देखो ना रोड का टैक्स, ये एक और नया टैक्स उन्होंने लगाया है।
जी, आम नागरिक के ऊपर जो
ये देखो मतलब आम नागरिक को भी उन्होंने दबोच लिया, पूरी फिल्म इंडस्ट्री को भी दबोच लिया। अरे मैं तो आयुक्त साहब से निवेदन करता हूँ कि सर आपको सोचना चाहिए कि मीरा भाईंदर आज पूरे हिंदुस्तान में दिख रहा है।
जी।
मीरा भाईंदर टूरिज्म में आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, ऑटोमेटिकली टूरिज्म हमारा बढ़ रहा है, लोग आ रहे हैं, शूटिंग कर रहे हैं, हर चैनल पे मीरा भाईंदर दिख रहा है।
बट डेवलप है।
हर चैनल पे आप कोई भी चैनल खोल के देखो आपको मीरा रोड दिखेगा।
जी जी जी। जी।
अच्छी चीज़ में भी दिखेगा, हर चीज़ में, चाहे वो रोडों की शूटिंग हो, गार्डन आपने इतने अच्छे अच्छे बनाए, हर चीज़ बनाई है और हम आपको टूरिज़्म बढ़ावा दे रहे हैं, प्लस रोज़गार बढ़ रहा है। आज मीरा भाईंदर में शूटिंग होने से आज पंद्रह से बीस टका लोग इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड लोग आज मीरा भाईंदर में रह रहे हैं, आज उनको रोज रोज़गार मिल रहा है।
हाँ, उसमें वर्क भी कर रहे हैं काम।
मतलब आप सोचिए ना, आपने रोज़गार बंद कर दिया, आपने टूरिज़्म बंद कर दिया और क्या क्या चीज़ें बंद होएगी। अभी आप ही देखिए, इतने रेट आपने जो बढ़ाए हैं उस बड़ा फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि देखो आज लोगों के पास बजट नहीं है। ऑलरेडी कोरोना से लोग बाहर आए हैं, आज दो तीन साल से लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं था।
जी।
आज शुरुआत ही हुई है, स्टार्टअप हुआ है, मैं तो बोल रहा हूँ एक स्टार्टअप हुआ है इंडस्ट्री की। लोगों ने काम चालू ही किया था कि उनके ऊपर इतना बड़ा बर्डन डाल दिया है। तो मुझे नहीं लगता कि आने वाले मीरा भाईंदर में ना अपना टूरिज्म बढ़ेगा, ना ज़्यादा से ज़्यादा शूटिंग यहाँ पर आएगी। अब मुझे लगता है कि महीने में एक दो आ गए जो आ गए, लेकिन बाकी जो शूटिंग है महीने में जो दस दिन पंद्रह दिन जो मीरा भाईंदर में चल रही थी, मुझे नहीं लगता कि वो हिसाब से चलेगी।
यानी कि आप समझ सकते हैं जो मीरा भाईंदर में आए दिन शूटिंग होती थी, अगर इसी प्रकार का टैक्स रहा तो शायद ही महीने में कोई यहाँ पे फिल्म निर्माता यहाँ पे फिटिंग यहाँ पे फिल्म की शूटिंग करने आएगा। और क्या-क्या मुद्दे हैं आपके पास और आपने क्या लेटर दिया है आयुक्त जी को?
आ, मैंने देखो कमिश्नर साहब को यही बोला है कि सर ये जो रेट है इसको आप एकदम चाहिए तो डिस्कशन कीजिए, पूरे नगर पालिकाओं से इनको कंपेयर कीजिए, कंपेयर करके उसमें बताया जाए कि अगर बाकी महानगर पालिका में ये रेट है तो हमारे इधर ये क्यों है, इसका सॉल्यूशन।
लेटर दिया ना आपने लेटर दिया हुआ है आपने।
हाँ, लेटर लेटर दिया हुआ है हमने।
सर लेटर आपने कहाँ कहाँ दिया हुआ है?
सर ये लेटर मैंने हमारे आयुक्त साहब को दिया हुआ है, हमारे मुख्यमंत्री माननीय एकनाथ शिंदे साहब को दिया हुआ है, हमारे सुधीर मुनगंटीवार साहब जो सांस्कृतिक विभाग के मंत्री हैं उनको दिया हुआ है, और बांधकाम विभाग माननीय खामिद साहब को दिया हुआ है कि इसके ऊपर चर्चा कीजिए, इस विषय पर चर्चा कीजिए।
जी।
काफ़ी बड़ी चर्चा है। मैं तो बोल रहा हूँ कि आपने देखा होगा अभी दो तीन दिन पहले हमारे मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी जी हमारे महाराष्ट्र में आए और उन्होंने यूपी में फिफ्टी परसेंट सब्सिडी कर दी। यूपी में वहाँ पे लोग, हाँ, वहाँ पे लोगों को बुलाया जा रहा है, वहाँ पे स्टूडियो बनाया जा रहा है, कितने करोड़ का इन्वेस्टमेंट कर रही है यूपी गवर्नमेंट, और यहाँ पे क्या हो रहा है, रेट बढ़ा के उनको भगाया जा रहा है।
यानी यहाँ वहाँ पे लोगों को बुलवाना चाहते हैं कि आप यहाँ शूटिंग कीजिए। तो अगर आपकी बात नहीं मानी गई या टैक्स को कम नहीं किया गया तो आप एनसीपी के जो कि साहित्य कला संस्कृति विभाग के आप अध्यक्ष भी हैं, तो आप क्या करने वाले हैं फिर?
मैं पंद्रह से बीस दिन का टाइम दूंगा। मैं उनको ये लेटर पत्र किया हूँ कि इसके ऊपर चर्चा कीजिए, इसको रिसॉल्व कीजिए, नहीं तो हमें इसके ऊपर जानकारी मिली है कि कुछ आपस में टेंडरों के चक्कर में वो मुद्दा चल रहा है कि इनको टेंडर मिला कि इनको टेंडर मिला, उस उन टेंडरों के चक्कर में नुकसान हमारे मीरा भाईंदर का हो रहा है।
से मुझे
पैसा हमारे लोगों ने दिया है, मीरा भाईंदर की जनता ने पैसा दिया है और ये जनता का पैसा है, और जनता के पैसे के लिए दो लोगों के टेंडरों के बीच में आज हमारा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बंद है। उसके अंदर स्विमिंग पूल के अंदर आप जाके देखिए एक बार, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इतने प्यार से बनाया गया था। हमारे वो टाइम पे शायद सांसद संजीव नायक साहब थे, उन्होंने काफ़ी मेहनत की थी उसको बनाने के लिए। उनके नाम के लिए इतना लड़ा जा रहा था।
नाम रखने के लिए स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए इतना लड़ा जाए, आज क्या हो रहा है? दो आपसी कॉन्ट्रैक्टरों के बीच में झगड़ा होने के कारण वो बंद कर दिया गया। मुझे तो ऐसा लगता है वो पैसा कॉन्ट्रैक्टर लोगों के लिए, लोगों से बना हुआ है, वो वो हमारे आम आदमियों के पैसे से गया ही नहीं है वो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स।
और लता मंगेशकर जो नाट्यगृह बना हुआ है।
नाटक गृह इतना बहुत सुंदर, बहुत प्यारा नाटक गृह बनाया। आज मेरे को लगता है ओपनिंग हमारे मुख्यमंत्री साहब ने ही किया था, ओपनिंग करके छः महीना हो गया, लेकिन अभी तक वहाँ पे नाटक चालू नहीं हुआ। मैं तो ये भी बोलना चाहूँगा कि आने वाले एक दो महीने के अंदर अगर वहाँ पे नाटक नहीं चालू हुआ तो हम उसी नाटक गृह के बाहर ही रोड पे खड़े होकर नाटक करना पड़ेगा हमें।
अच्छा एक बात और, जैसे कि टैक्स बढ़ा दिया है मनपा, तो कितने डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, कितने फिल्म निर्माता जो लोग हैं आपके साथ, कितने लोग जुड़े हैं और उनका क्या कहना है?
सर हमारे साथ कम से कम तीस से चालीस प्रोड्यूसर जुड़े हुए हैं और कम से कम लाइन प्रोडक्शन जो होते हैं, लाइन प्रोड्यूसर, वो कम से कम चालीस से पचास हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हमारी सबसे बातचीत चल रही है। अगर ये नहीं हुआ तो हम सब रोड पे उतरेंगे और महानगर पालिका के बाहर आयुक्त साहब के खिलाफ धरना देंगे।
और जैसे कि आपने देखा कि रोहित गुप्ता का कहना है कि अगर ये जो टैक्स जो बढ़ाया गया, अगर इसे कम नहीं किया गया तो हम उन्हें आयुक्त जी को 10 से 15 दिन का समय दे रहे हैं। अगर हमारी मांगें नहीं पूरी की गई, टैक्स नहीं कम किया गया, तो जितने भी हमारे साथ में डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, उनके साथ में हम मनपा में आंदोलन करेंगे। और मैं आपको बता दूं, जैसे कि उन्होंने बताया कि मुंबई हो, चाहे वसई विरार हो, चाहे थाना में है, तो क्या वजह है कि मीरा भाईंदर इतना फीस क्यों लिया जा रहा है? वहाँ पे फीस कम है तो यहाँ पे फीस इतना क्यों लिया जा रहा है? ये एक सबसे बड़ा सवालिया निशान है। अब तो आयुक्त साहब ने आम जनता से भी 10% टैक्स लेने की बात कह चुके हैं, उन्होंने फरमान भी जारी कर चुके हैं, जबकि इसका कई लोग विरोध भी कर रहे हैं। अब तो ये आने वाला समय बताएगा कि रोहित गुप्ता का जो उन्होंने कहा है कि अगर 10 से 15 दिन में हमारी मांग पूरी नहीं की गई तो हम आंदोलन करेंगे, वो आंदोलन का कितना असर पहुंचेगा मनपा आयुक्त के ऊपर। भवन इंडिया के लिए अवधेश राय की रिपोर्ट।